नमस्कार, MP news कास्ट देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ आस्था श्रीवास्तव। इसी के साथ अब खबरें विस्तार से।
शिवराज सरकार को याद दिलाते हुए कहा कि मिट्टी खरीदने की निराधार बातें करने वाले मुख्यमंत्री जी, फिलहाल गेहूँ खरीद कर किसानों को उनका हक दीजिए। सोयाबीन, प्याज, लहसुन के बाद अब गेहूँ ने भी किसानों को धोखा दे दिया। किसान अपनी जमा पूंजी बहुत पहले ही गंवा चुके हैं। इस समय कर्ज लेकर बोई गई फसल बर्बाद हुई पड़ी है, इसलिए बड़े बड़े बयान नहीं, अब किसानों को मुआवजा देने समय है। चार गुना महँगी खाद करके किसानों का जीवन नरक कर रखा है, ऊपर से बयानबाज मुख्यमंत्री सिर्फ खोखले वादे करते फिर रहे हैं। मैं मुख्यमंत्री शिवराज जी से आग्रह करता हूँ, प्रदेश के किसानों को बिना देरी किए तुरंत मुआवजा दिया जाए। महँगाई की मार मध्य प्रदेश में भाजपा सरकार के इशारों पर विद्युत विभाग ग्रामीण जनों, किसानों और विद्यार्थियों के जीवन को अंधकार में धकेलने को आमादा है। मध्य प्रदेश में किसान विरोधी, नौजवान विरोधी भाजपा सरकार अपनी तानाशाही बंद करे और सुचारू रूप से बिजली व्यवस्था पर ध्यान दे। कालापीपल से बबलू जायसवाल की रिपोर्ट।
ने किसान की लागत तीन गुना बढ़ा दी है। सरकार ने वादा किया था, देश के प्रधानमंत्री शेरपुरा में आए थे, मुख्यमंत्री ने वादा किया था कि जब 2022 होगा किसान की आय दुगनी कर देंगे। उस समय सत्रह सौ रुपए कुंटल गेहूँ था तो सत्रह सौ के चौंतीस सौ होते हैं। हमने मांग करी है कि आज उसको कम से कम कहीं ना कहीं तीन हजार तो करा जाए। और मार्केट में जब बिक रहा था तो सरकारी गेहूँ को डाल के उसकी कीमतें खत्म कर दी। एक तरफ सरकार बड़ी बड़ी बातें चैनलों पे और दूसरी जगह मुख्यमंत्री करते हैं कि हमने सर्वे के आदेश दे दिए। जिस दिन पहले दिन ओलावृष्टि हुई, मैंने सवाल उठाया कि सरकार डायरेक्ट मुआवजा दे, इसके ऊपर निर्देशित करे। और जब फील्ड पे हम क्षेत्र में जाते हैं, अभी विधानसभा बनती है, हम क्षेत्र में थे, तो कलेक्टर से बात करो तो बोले हमें अभी कोई आदेश प्राप्त नहीं हुआ, तहसीलदार से बात करो तो कोई आदेश प्राप्त नहीं हुआ, और बोले हम नेत्रांकन सर्वे कर रहे हैं। मैंने कहा सर्वे क्या होता है? नेत्र बोले बस हम यूँ ही देख रहे हैं कि अगर कुछ आदेश आएगा तो उसके बाद पालन करेंगे। सरकार अभी तक उसके आदेश नहीं दे चुकी, चालीस हजार रुपए हेक्टेयर के मुआवजे की बात नहीं करी। और जले पे नमक छिड़कने का काम, जो जले पे नमक छिड़कने का काम है कि मध्य प्रदेश के अंदर जो बिजली के बिल के नाम पे बाईस बारह तीन तारीख का मैं बता रहा हूँ, बिजली के बिल बकाया राशि नहीं चुकाने पर कंपनी ने पांच मोटरसाइकिल कुर्क करी। यहाँ पे दूसरी जगह हर जिले के अंदर मोटरसाइकिल है, किसी की बाइक है, किसी की ट्रैक्टर, किसी की ट्रॉलियां, ये सब मोटर जब्त करने का काम चल रहा है। एक तरफ तो सरकार उद्योगपतियों को सीधे सीधे रियायत देती है, सीधे सीधे स्पष्ट उनको मदद करती है, और मध्य प्रदेश के अंदर किसानों को चोरों की तरह देखती है और उनके साथ जो इनका व्यवहार है, जो बिजली की कुर्की करने का, इसके खिलाफ मैं सदन में ध्यान आकर्षित करने आया हूं कि बड़ी बड़ी बातें करने से नहीं चलेगा, लूट करने से नहीं चलेगा। गेहूँ की कीमतें तीन हजार रुपया कुंटल देनी होगी, ये कुर्की बंद करके किसान को फ्री बिजली देनी होगी और कहीं ना कहीं चालीस हजार रुपए हेक्टेयर का मुआवजा इस फसल नुकसानी पे देना होगा। अब फसलें जब कट जाएगी उसके बाद सर्वे करेंगे, कब सर्वे करेंगे ये सवाल है। मुँह ना चलाए, सीधे सीधे आदेश पारित करें।